इस देश के अंदर बामपंथी विचारधारा के कुछ कथित लिकों और कलाकारों ने जिस प्रकार से अब भारत बिरोधी स्वर ही उठाना शुरू किया है दुर्भागे से उस स्वर के साथ सारुक खान जैसे लोगों के भी स्वर मिले हैं और ये पहली बार नहीं हो रहा है इससे पहले भी इस प्रकार की हरकतें उनके द्वारा हुई है सारुक खान को इस बात को या राद रखना चाहिए कि अगर इस देश का बहुत संक्यक समाच उनकी फिल्मों का बहिसकार कर देगा तो एक आम मुसल्मान की तरह उनको भी सड़कों भी भठकना पड़ेगा मुद्धों पर तथ्यों पर बात होनी चाहिए भारत के अंतराश्टिय च्छवी को खराब करने की जो अंतराश्टिय साजिसे हो रही है उस साजिस से सब को बचना चाहिए और अगर कोई इस परकार की साजिस किसी बेक्ती है किसी पार्टी को निसाना बनाने के लिए पुरे देश को या बोसंक्यक समाज को दुनिया का सबसे सहिष्ण समाज को यह तो हिंदू समाज है उस हिंदु समाज को बदनाम करने के लिए कोई इस प्रकार के खड़ेंतरों में सामिल है तो उसकी सामविक निंदा होनी चाहिए उसका सामविक बहिसकार भी होना चाहिए पाक आतंकी मुंबई बलाश कम क्या रूपी है हाफिस सईद ने जो है कहा है कि अगर ऐसे लोग शारूप खान हो या फिर जो साहितिकार है वो लोग अगर अगर अच्छी पनाशुश कर रहे है भारत में तो वो पाकिस्तान आ सकते हैं निमंतर दो बखो भी जाएं लोग हम भी इसका स्वागत करेंगे कि यह लोग जाएं कम से कम भारत को बदनाम करने वाली लोग अपनी वास्तिवक्ता और अपनी आउकात को भी समझेंगे एक बार जामा मस्जिद के इमाम ने पाकिस्तान जाकर के देखा था जब कुत्तों की तरह इसको दुद्कारा गया था वास से तो उसी प्रकार से यह हाल इनको भी होंगे मैं कह रहा हूँ न चाहिए यह लोग आतनकी वासा ही यहां बोल रहे हैं मुझे लगता है सारुक खान की भासा में और हफिस सहीत की भासा में कोई अंतर नहीं है